मैं मंजू एक बार फिर से आपका स्वागत करती हूँ अपने hot and sour channel पे। और फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे स्वीट कॉर्न के पराठे। I hope की रेसिपी आप लोगों को ज़रूर पसंद आएगी। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं।
तो फ्रेंड्स, यहाँ पर हम सबसे पहले स्वीट कॉर्न को बॉईल कर लेंगे। तो मैंने यहाँ पे चार से पाँच सीटी लगा करके स्वीट कॉर्न को बॉईल कर लिया है। इसको हम एक बर्तन में निकाल लेंगे, इसको ठंडा कर लेंगे और उसके बाद हम इसके दानों को अलग कर लेंगे। अगर आप चाहें तो मशीन से भी निकाल सकते हैं या फिर हाथों से भी ईज़िली इसके दाने निकल जाते हैं। उसके लिए क्या करना होता है कि हमें एक चाकू की हेल्प से इसकी एक, जैसे मैं अब निकालती हूँ दाने वैसे बता रही हूँ कि एक हम स्वीट कॉर्न लेते हैं और चाकू से मैं इसकी एक लाइन जो है वो निकाल लेती हूँ। एक लाइन थोड़ा सा निकालना मुश्किल होता है और उसके बाद से वो ईज़िली फिर निकल जाता है, जैसे कि मैं वीडियो में दिखा रही हूँ। तो देखिए एक लाइन मैंने निकाल लिया और उसके बाद से फिर मैं अपने थंब और फिंगर्स की हेल्प से इस तरह से निकाल लेती हूँ। ये मुझे ज़्यादा इजी लगता है, इसमें दाने भी पूरे परफेक्ट अच्छे से निकल जाते हैं। और अब इसको हम एक मिक्सी के जार में डाल करके थोड़ा सा दरदरा पीस लेंगे। तो ये पीस के तैयार हो गया है। इसको हम साइड पे रखते हैं एक बर्तन में निकाल के और हम पहले आटा लगा लेते हैं और उसके बाद फिर हमें जो भी इसमें मसाले या जो भी इंग्रेडिएंट्स ऐड करना होगा वो ऐड करेंगे। तो मैंने यहाँ पे लिया है गेहूँ का आटा और थोड़ा सा मैंने उसमें मैदा भी ऐड किया है, अगर ना चाहें तो ना ऐड करें। उसके बाद इसमें हम डालेंगे अजवाइन, स्वाद के अनुसार थोड़ा सा नमक डालेंगे, लाल मिर्च का पाउडर डालेंगे, आप चाहें तो यहाँ चिली फ्लेक्स भी डाल सकते हैं, थोड़ी सी हल्दी डालेंगे। इन सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और उसके बाद हम आटा लगा लेंगे। फ्रेंड्स, यहाँ पे हम हरा धनिया भी ऐड करेंगे, जो मैं भूल गई थी तो मैंने थोड़ी देर के बाद ऐड कर लिया। और अब एक हम सॉफ्ट आटा, जिस तरह से हम रोटियाँ या पराठे बनाने के लिए आटा लगाते हैं, बस इस तरह से आटा लगा करके हम तैयार कर लेंगे और इसे हम साइड पे रख देते हैं दस मिनट के लिए। और अब हम चलते हैं अपने कॉर्न की तरफ। तो इसमें मैं डाल दूँगी बारीक कटा हुआ प्याज, हरी मिर्च, हम यहाँ पे दरदरा कुटा हुआ अदरक और लहसुन डालेंगे। आप चाहें तो अदरक लहसुन के पेस्ट का भी यूज़ कर सकते हैं। थोड़ा सा चिली फ्लेक्स डालेंगे, अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो इसको टोटली अवॉइड कर दें। नमक डालेंगे हम स्वाद के अनुसार और इसमें हम डालेंगे आमचूर का पाउडर, जिससे हमारा फ्लेवर जो है काफ़ी अच्छा आएगा। और ढेर सारा हम धनिया डालेंगे इसमें, हरा धनिया, और उसके बाद इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
बस ये हमारा तैयार हो गया है, इसको हम साइड पे रख देते हैं और जब हमारा आटा दस मिनट रेस्ट कर लेगा उसके बाद हम इसके पराठे बनाएंगे। तो यहाँ आटा भी दस मिनट तक हमारा वेट कर चुका है, रेस्ट कर चुका है, वेट कह दिया मैंने। बस अब हम इसके पराठे बनाना शुरू करते हैं। तो नॉर्मली फ्रेंड्स जितने बड़े हम आटा लेते हैं ना, लोई बनाते हैं नॉर्मली रोटियां बनाने के लिए, बस उतना ही बड़ा हम एक लोई बना लेंगे। इसमें हमें बहुत ज़्यादा बड़ा या छोटा लोई बनाने की ज़रूरत नहीं है। नॉर्मली जितना हम पराठे या रोटी के लिए आटा लेते हैं बस उतना ही आटा लेना है। तो ये मैं तीन चार लोइयाँ बना के रख लेती हूँ एक ही साथ। इसके बाद हम इसको बेलेंगे तो लोई में हम थोड़ा सा सूखा और आटा लगाएंगे और इसको हम बेल लेंगे। और फ्रेंड्स इसको हम एक नॉर्मल रोटी की अपेक्षा थोड़ा सा बड़ा बेलेंगे। तो देखिए इस तरह से हम इसको बेल के तैयार कर लेंगे। और अब हम इस पे जो हमने sweet Corn का जो मसाला बना के तैयार किया हुआ है इस पे हम अच्छे से लगा देंगे और इसको जैसे हम ट्रायंगल paratha बनाते हैं इसको ट्रायंगल शेप में कर देंगे। और जो अपने नीचे रोटी रखी हुई है उसको भी हम ट्रायंगल शेप में ही फोल्ड कर देंगे। बहुत इजी है फ्रेंड्स, बहुत हेल्दी भी है। बच्चों को आप टिफ़िन में दे सकते हैं, हस्बैंड को टिफ़िन में दे सकते हैं। परफेक्ट नाश्ता है ये सुबह के लिए। आप इसको दही, चटनी, अचार, चाय किसी के साथ भी खा सकते हैं और ये पूरा प्रोटीन से भरा हुआ है। तो बस इसको हम इस तरह से ट्रायंगल शेप दे देंगे। आप इसको चाहें तो ऐसे ही तवे पे डाल दें या थोड़ा सा आप उस पर बेलन घुमाना चाहें तो थोड़ा सा बेल भी सकते हैं। तो गरम तवे पे हम इसको डाल देंगे और दोनों तरफ से इसको अच्छे से, जिस तरह से हम पराठे को पकाते हैं, थोड़ा सा घी या ऑयल डाल करके जो भी आप लगाते हो वो लगा करके दोनों तरफ से अच्छे से पराठे को सेंक लें। और ये हमारा गर्मा गर्म paratha जो है वो तैयार है, है ना फ्रेंड्स, बहुत ही ज़्यादा हेल्दी। तो एक बार आप इसको अपने घर में ज़रूर ट्राई करिएगा और कमेंट करके मुझे बताइएगा फ्रेंड कि रेसिपी आप लोगों को कैसी लगी। और ये बताने की ज़रूरत नहीं है कि इसमें हमारा आटा भी हेल्दी है, कॉर्न भी हेल्दी है। और ये फ्रेंड्स यदि आप चाहें तो इसमें जो मैंने मैदे को डाला है, रिकॉर्डिंग के लिए मैंने डाला क्योंकि थोड़ा सा इसमें ना बाहर का फ्लेवर आ जाता है होटल वाला, क्योंकि होटल में तो मोस्टली ये मैदे का ही बनता है। और आप घर पे बनाएं तो इसको टोटली अवॉइड भी कर सकते हैं।
तो बस इसी तरह से मैं सभी पराठों को सेक करके तैयार कर लूँगी। और आप फ्रेंड्स इसको दही, चटनी, अचार कुछ ना मिले, आप इसको गर्मा गर्म चाय के साथ खाएंगे तो भी ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगा। I hope कि रेसिपी आप लोगों को ज़रूर पसंद आई होगी और अगर ये रेसिपी आप लोगों को पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा और अगर वीडियो पूरा देख रहे हैं तो प्लीज़ लाइक भी कर दीजिएगा। और चलिए फ्रेंड्स, इसी तरह से हम एक और रेसिपी के साथ मिलते हैं नेक्स्ट टाइम। तब तक के लिए बाय बाय।